दरोगाओं का स्वागत करते हुए मैं बहुत ही आह्लादित महसूस कर रहा हूँ। मुझे तुम सब में एक एक दरोगा दिखता है एक एक वो खूंखार आदमी दिखता है। मतलब जो जो अभी ऐसा है, जब दरोगा बन जाएगा तो वो कैसा होगा। अब मैं जब भी मैं कहीं दरोगाओं से मिलता हूँ, जैसे अभी वर्तमान में तो मैं इतना खुश हो जाता हूँ दरोगाओं से मिलकर। जैसे भी हम गोवा गए तो हमने एक जगह बीच पे गए तो वहाँ मैंने मास्क ना लगा रखा। मास्क मतलब थोड़ी देर के लिए हटाया था। अब मैं बोला, बीच की ठंडी ठंडी हवा आई, मैंने मुँह सा खोला, मेरा ससुरा एक आ गया वही बिल्कुल। बोला, फाइन? मैं बोला, फाइन? फाइन कैसे है? इतने मैंने मास्क लगा दिया, जिम में था। मैं बोला, जी फाइन। बोला, सब पे फाइन अरे मैं यार, इन पे तो इन्होंने तो मास्क लगा रखे, दो चार नहीं लगा रखे, पाँच छह का काट दो दरोगा जी, ऐसे क्यों कर रहे हो? वो एक स्टार वाले दरोगा जी थे। फिर वो ज़्यादा फाइन लगाने के लिए बड़े दरोगा जी के दौरे चले, मैं जी बड़े दरोगा जी के दौरे चलो। बोले वहाँ बैठे बड़े दरोगा जी डबल स्टार। मैं ये अपनी स्टाफ के आदमी है। फिर उनसे बातचीत, बड़ा मज़ा आया, बड़ा मज़ा आया। कहने का अर्थ क्या हुआ कि जब भी दरोगा से मिलते हैं तो एकदम मज़ा सा आ जाता है, जब पता चलता है कि हमारे पास भी नौ, साढ़े नौ हज़ार दरोगा का मटेरियल है। मतलब जी देखो, हमारे पास अभी दरोगा तो है नहीं, लेकिन जैसे सब्ज़ी बनने से पहले कच्ची सब्ज़ी होती है, रोटी बनने से पहले आटा होता है, तो हमारे पास फ्यूचर के दरोगाओं का मटेरियल है। मैला जी साढ़े नौ हज़ार दरोगा हैं और एक सौ एक बड़ा सच में मतलब एक सौ एक बड़ा उस्ताद दरोगा उनमें, बड़ा थोड़ा खुशी मिलती है। और इतने दिनों बाद यूपीएसआई का you know how it feels it feels like very good. कहने का अर्थ क्या है कि बहुत दिनों बाद दरोगा में वापसी की है। बहुत से लोग खुश होंगे, बहुत से लोग दुखी भी होंगे, साला फिर आ गया दरोगा को लेके। बट भाई ज़िंदगी क्या है, जीवन क्या है, निर्झर है, बंद नहीं हो सकता ना, रुक नहीं सकता ना। जब तक एग्ज़ाम नहीं होगा तब तक तो आना पड़ेगा ना, उसके बाद आना बंद कर देंगे। नहीं आते उसमें भी तुम्हें खुजली होती है, ए गुरु जी एसआई के ऊपर बात ना कर रहे। तो क्या था, जितने भी एसआई वाले थे तुम तुम सब लोगों ने पेट दिया था। यस या नो बोल दो एक बार, एक बार बोल दो किस किस ने पेट दिया था। 45 दिन थे। क्या है कि बाकी तो पेट का सिलेबस सेम था, बस एक जी के तुम्हें ज़्यादा पढ़नी पड़ी थी। अपने एसआई में क्या है कि दरोगा में हमें जी के कम पढ़नी पड़ती है, मूल विधि संविधान पे ज़्यादा हमें ज़ोर देना पड़ता है। समझे मेरी बात? तो पेट के लिए तुम्हें थोड़ा सा छोड़ा था, अब तुम्हारा पेट खत्म। लेखपाल, लेखपाल और एसआई, तुम मुझे पता है लेखपाल वाला एसआई का क्या होता है, वो लेखपाल भी बनना चाहता है, वो एसआई भी बनना चाहता है। तो ज्यादातर 90% दोनों बनना चाहते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो सिर्फ़ दरोगा बनना चाहते हैं, कुछ सिर्फ़ लेखपाल बनना चाहते हैं, कुछ की एज सिर्फ़ लेखपाल की होती है, हाइट वगैरह नहीं होती, तो ज़्यादातर बच्चे कॉमन होते हैं। तो लेखपाल और एसआई की सेम तैयारी होगी, सारे सब्जेक्ट सेम। बस तुम्हें लेखपाल के लिए पेपर से 15-20 दिन पहले ग्रामीण परिवेश, भूमि पैमाइश, ग्रामीण समाज और ग्रामीण विकास, ये जो एक छोटे से टॉपिक होंगे, इन टॉपिकों को तुम्हें अलग से करना पड़ेगा। समझे मेरी बात? बाकी तुम अपना पूरा फोकस एसआई पे पेल दोगे परसों से। यूपीएसआई का अभी जो मेरे दिमाग में है वो हमारे क्या है कि जो कोर्ट का डिसीज़न है उसके ऊपर तुम्हारे एग्ज़ाम का वो टिका हुआ है। जैसे कोर्ट का डिसीज़न आ जाता है, तुम्हारे एग्ज़ाम की भी जानकारी पेपर की तुरंत एग्ज़ाम की सार्वजनिक हो जाएगी। पुराने जो डीजीपी जो ये अपने बोर्ड के अध्यक्ष थे, उनकी बात पे बात करें जो उन्होंने लास्ट वो दिया था, अगर उससे भी हम अक्टूबर मान लें, सितंबर अक्टूबर, तो भी हम लोग अपने दिमाग लगा के चलेंगे पूरी तरीके से, क्योंकि पेट में ध्यान देने की वजह से हो सकता है थोड़ी बहुत आप लीक से हट गए हो।